गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम करते हैं एक story chuhe ki poonchh। ठीक है, आप लोग ध्यान से सुनना, उसके बाद कुछ क्वेश्चन पूछेंगे, story के अंत में आपसे कुछ प्रश्न पूछेंगे, आपको उन प्रश्नों के उत्तर फिर देने हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। एक घर में एक चूहा और बिल्ली रहते थे। वे अच्छे दोस्त थे। वे साथ-साथ खेलते थे और कभी नहीं झगड़ते थे। लेकिन एक दिन चूहे ने बिल्ली के दूध का भरा कटोरा गिरा दिया। बिल्ली को बहुत गुस्सा आया। उसने चूहे की पूंछ काट ली। चूहा बहुत दुखी हुआ। उसने बिल्ली से कहा, कृपया मेरी पूंछ मुझे वापस दे दो। लेकिन बिल्ली ने कहा, मैं तुम्हें तुम्हारी पूंछ वापस दे सकती हूँ यदि तुम मेरे लिए गाय का दूध ले आओ। चूहा गाय के दूध की खोज में निकल गया। वह बिल्ली के लिए दूध लाना चाहता था। जल्दी ही उसने एक गाय को खेत में चरते हुए देखा। चूहा गाय के पास गया और कहा, क्या तुम मुझे थोड़ा सा दूध दोगी? मैं इसे बिल्ली को दूंगा और बिल्ली मुझे मेरी पूंछ वापस देगी। गाय ने कहा, यदि तुम मेरे लिए कुछ ताज़ी हरी घास ला सकते हो तो मैं तुम्हें दूध दे सकती हूँ। चूहा किसान के पास गया जो अपना खेत जोत रहा था। उसने किसान से कहा, सर कृपया मुझे कुछ हरी घास दे दो, मैं इसे गाय को दे दूंगा। गाय मुझे कुछ दूध देगी, वह दूध मैं बिल्ली को दूंगा और बिल्ली मुझे मेरी पूंछ वापस दे देगी। किसान कहता है, पहले जाओ और मेरे लिए बेकर से ताज़ा ब्रेड लेकर आओ, तभी मैं तुम्हें हरी घास दे सकता हूँ। चूहा बेकर के पास गया और कहा, सर कृपया मुझे कुछ ताज़ी ब्रेड दे दो, मैं इसे किसान को दूंगा। किसान तभी मुझे हरी घास देगा, मैं घास को गाय को दूंगा, गाय मुझे कुछ दूध देगी, मैं दूध बिल्ली को दूंगा, केवल तभी बिल्ली मुझे मेरी पूंछ वापस देगी। बेकर बहुत दयालु व्यक्ति था। उसने ताज़ी ब्रेड का एक टुकड़ा उठाया और इसे चूहे को दे दिया।
चूहा खुश था। उसने ब्रेड ली और किसान के पास दौड़ा। उसने किसान को ब्रेड दी और कुछ हरी घास ली। उसने हरी घास गाय को दी और कुछ दूध लिया। फिर उसने दूध बिल्ली को दिया और बिल्ली ने उसकी पूंछ वापस की। इस प्रकार चूहे ने अपनी पूंछ वापस पाई। तो बच्चों, कैसी लगी ये story? अच्छी थी ना? हाँ, चलो अब इस story के बेस पर हम आपसे कुछ प्रश्न पूछते हैं, ठीक है? तो पहला जो प्रश्न है वो है, सबसे पहले चूहा किसके पास गया? सोचो। जब बिल्ली ने उसकी पूंछ काट ली तो सबसे पहले चूहा किसके पास गया था? यस, सबसे पहले चूहा गाय के पास गया था, ठीक है? दूसरा जो प्रश्न है, गाय ने चूहे से क्या कहा? सोचो। हाँ, गाय ने चूहे से हरी घास लाने के लिए कहा था। अब तीसरा प्रश्न, चूहा घास लेने किसके पास गया? हाँ, चूहा किसान के पास हरी घास लेने के लिए गया। चौथा प्रश्न, किसान ने चूहे से क्या मांगा? यस, किसान ने चूहे से ताज़ा ब्रेड मांगा। तो आज के लिए बस इतना ही।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।